दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर हमारे YouTube channel play edit solution में। एक वीडियो मैं बना करके पूरी कंप्लीट ये वीडियो मैं आप लोगों को बना करके दिखाने वाला हूँ, पूरी पीसी की जानकारी आपको मैं दूंगा। लेकिन आज जो मेरे पास भाई साहब चल करके आए हैं, बड़े दुखी हैं। दुखी अपने कारण से नहीं है, दुखी इनको किसी ने कर दिया। इनके साथ जो समस्या आई है उस समस्या को सुन लीजिए। इस तरीके की समस्या काफ़ी सारे लोगों के साथ देखने को मिले हैं। मैंने एक आध दो वीडियो पीछे भी डाला था और आज भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये भाई साहब तकरीबन एक लाख रुपए लगा करके आज से दो तीन साल पहले इन्होंने एक पीसी बनवाई थी बिहार से, बिहार में मुजफ्फरपुर से। अब मुजफ्फरपुर में कहाँ से ये नहीं बताऊंगा, उस दुकानदार का मैं नाम नहीं लूँगा, मैंने इनको भी मना कर रखा है लेने के लिए। जो उसको करना था वो तो कर ही दिया इनके साथ। मशीन उन्होंने बनवाया, मशीन में प्रॉब्लम क्या था कि इनके बताने अनुसार, मैं तो देखा नहीं हूँ, रेंडर लगाने के बाद मशीन ऑटोमेटिक ट्रिप कर जाती थी, फिर से स्टार्ट। अगर ट्रिप नहीं किया तो एक घंटे का रेंडर एक घंटा, डेढ़ डेढ़ घंटा। बातचीत करेंगे इनसे, इनका नाम जानेंगे, ये सर कौन है, कहाँ से आए हैं और कैसे पता लगा इनको मेरे बारे में। सबसे पहले हम इनका स्वागत करेंगे अपने चैनल पे। बाबू क्या नाम है आपका?
धीरज बर्नवाल।
धीरज बर्नवाल जी।
जी।
कहाँ से आए हैं बाबू आप?
सरिसवा बाज़ार बेतिया के पास पड़ता है।
बेतिया।
जी।
तो बेतिया का जिला आपका मुजफ्फरपुर लगता है?
नहीं, जिला पश्चिम चंपारण है।
अच्छा, पश्चिमी चंपारण।
जी।
तो मुजफ्फरपुर कैसे? अच्छा, सामान लेने गए थे आप मुजफ्फरपुर।
सामान लेने गए थे।
ओ, मिस्टेक हो रहा है मेरे से। ठीक है, इन्होंने मशीन वहीं से बनवाई थी। कितना दिन पहले आपने धीरज बाबू मशीन वहाँ बनवाया था?
दो तीन साल पहले।
दो तीन साल पहले। और अभी तक कितना कैसेट आपने उस पर बनवा लिया, मतलब बना लिया?
वहीं बीस तीस कैसेट बना, उसके बाद वो अच्छा चल ही नहीं रहा था, उसको छोड़ दिया गया। पूरा मेहनत करते थे, उसके बाद ऑटोमेटिक कट जाता था।
कितना पैसा लगाया थे उस मशीन पर उस समय लगा दिया था?
लगभग एक लाख प्लस ही गया था।
एक लाख प्लस गया था। देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं हमेशा वीडियो में बोलता भी आया हूँ और आप लोगों ने पहले भी सुना होगा, आज भी मैं आपको बता रहा हूँ, आप भी सुनेंगे, बाकी सारे भी लोग सुनेंगे। जो भी आदमी नया व्यापार चालू करने जाते हैं एक लाख डेढ़ लाख के बीच में, जाहिर सी बात है कि वो आदमी बड़ा परेशान रहते हैं, वो बड़ा एक बजट को ध्यान में रख करके काम को एक लाख रुपए में आज के तारीख में क्या होता है भाई साहब? एक लाख रुपए में एक पान की दुकान नहीं खुलती है। एक लाख रुपए में जो आदमी काम स्टार्ट करने जा रहा है, जाहिर सी बात है कि भाई बहुत जुगाड़बाजी करके पैसा इकट्ठा किया होगा, मांग चांग करके किसी तरीके से, और वो जब लेकर के किसी दुकान पे पहुंचता है तो कम से कम सामान सही मिलना चाहिए ताकि वो उस मशीन पे, उस प्रोडक्ट पे काम करके पैसा कमा सके या लिए गए पैसे को अगर उन्होंने कर्ज पे लिया है उस कर्ज को चुका सके। मशीन नहीं चलेगी, मशीन पैसा नहीं कमाएगा, मशीन बढ़िया तरीके से परफॉर्म नहीं करेगा, जो आदमी मशीन खरीदेगा वो पैसा नहीं निकाल पाएगा उस मशीन से। तो कर्ज पे अगर उन्होंने पैसा लिया है, समूह से अगर उन्होंने पैसा निकाला है, तो हर हफ्ता उनको किस्त भरना है। बात को आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।
जी सर जी सर।
समूह वाला पैसा छोड़ेगा, कुर्सी लगा के बैठ जाएगा और कहेगा भैया पैसा लाओ तो जाएंगे, और पैसा लेके ही जाता है।
नहीं छोड़ेगा। जी।
या तो आप देंगे या आपके ग्रुप के मेंबर देंगे। पैसा मिलेगा <clears throat> तो आपका वो दरवाज़ा छोड़ेगा, अगर पैसा नहीं मिला तो दरवाज़ा नहीं छोड़ेगा, बेइज्जत कर देगा आपको, लेकिन पैसा ले करके जाएगा। तो ये परेशानी को थोड़ा सा आप लोग समझिए भाई साहब, जितने भी पीसी बिल्ड करवाने वाले लोग हैं, आप एक ऐसे सही व्यक्ति को चुनिए जिसका बनाया हुआ मशीन बढ़िया परफॉर्मेंस देता हो और जिसके ऊपर पूरा ट्रस्ट बनता हो कि हाँ ये आदमी सही सामान लगा करके देता है या देगा। बहुत सारे पीसी उन्होंने बनाए हैं, बहुत सारे लोग पीसी बनवा करके वहाँ से कामयाब हैं, खुश हैं, संतुष्ट हैं, पैसा कमा रहे हैं। ऐसे व्यक्ति को चुनिए। मैं ये कभी नहीं कह रहा कि आप मेरे पास आइए, लेकिन जहाँ भी जाइए ये चुनाव आपको करना है। अगर ये चुनाव नहीं करेंगे तो जैसे आज हमारे धीरज बाबू दोबारा फिर मशीन बनवाने के लिए आए हैं, देखिए इधर सामान निकाल के रखा हुआ है, आप भी ऐसे ही परेशान रहेंगे भाई साहब। ये दोबारा आपने पैसा कैसे जुटाया धीरज बाबू? ये पैसा आपने कमा के रखा हुआ था या कहीं से जुगाड़ किए हैं? उसको भी लौटाना होगा,
जी।
बताइए। बहुत चिंता की बात है। और दोबारा ये फिर पैसा जुगाड़ करके लेकर के चले तो सोचिए कितना विश्वास मेरे ऊपर इनका बना होगा, कितना विश्वास कि नहीं अब जो हम मशीन लेंगे वो हमको सही मिल जाएगा, अब हमको सही आदमी मिल गए हैं। यही सोच के ना है बाबू, आखिर इसमें भी कहीं दो राय था, दो राय रहता तो आप आज यहाँ खड़ा नहीं रहते, सही है ना?
जी सर। नहीं सर। जी।
चलिए, अगर इन्होंने विश्वास किया है तो मेरी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम इनके विश्वास को निभाएं और एक ऐसा और एक ऐसा शानदार मशीन हम इनको बना करके दें जिस मशीन को चलाने के बाद इनके पीछे का पैसा भी निकल जाए और ये भी पैसा इनका निकल जाए। मशीन जो आज हम बनाने वाले हैं, ये बनाने वाले हैं कोर आई सेवन बत्तीस G B RAM D D R five के साथ बारह सात सौ के सीरीज की प्रोसेसर के साथ इतनी तगड़ी मशीन बना करके देंगे कि एक घंटे का रेंडर मात्र छः मिनट के अंदर हम निकाल करके आपको देंगे। ये ऑन कैमरा हम आपको खड़ा करेंगे, आप बताएंगे और आपकी आंखों के सामने हम चेक करवा करके तब हम आपको देकर के मशीन छोड़ेंगे। कहीं से कोई संदेह होगा आप कैमरे पर आइएगा, तुरंत बोलिएगा कि सर जी आप कैमरा पे बताते हैं कुछ और और परफॉर्मेंस देता है आपका मशीन कुछ और। आप गलत आदमी हैं, आप झूठ बोल करके मशीन बेचते हैं। आप स्वतंत्र हैं, कोई ज़रूरत नहीं है किसी के दबाव में आकर के झूठ बोलने की कैमरे पे। समझ में आ रहा है बात?
जी सर।
अगर आपको लगता है कहीं से गलत है या कुछ गड़बड़ है, आप स्वतंत्र हैं, आप पैसा लगा रहे हैं, आप डायरेक्ट कैमरे बोलिए कि सर जी आपका काम सही नहीं है, आपका मशीन परफॉर्मेंस नहीं दिया, आप बताते कुछ और हैं, देते कुछ और हैं। संतुष्ट हैं?
जी सर।
चलिए बढ़ते हैं आगे, मदरबोर्ड निकालते हैं। मदरबोर्ड के साथ साथ क्या क्या पार्ट्स जा रहे हैं ये जानकारी देते हैं और पूरा कंप्लीट वीडियो देखिएगा। अभी आपको पता लगेगा कि वाकई में PLAY EDIT SOLUTION पे एक बेहतरीन पीसी बिल्ड किया जाता है या फिर यहाँ भी झोलझाल होता है। दोस्तों ये मदरबोर्ड है जो कि हम आज धीरज भाई को लगा करके देने वाले हैं। मदरबोर्ड जेड सात सौ नब्बे की सीरीज है, 19 फेस की इसकी फुल डिजिटल वीआरएम है, वो भी मॉस्फेट वाली, और चार स्टिक आप रैम की लगा सकते हैं। एक सौ अट्ठाईस जी बी रैम ये सपोर्ट करने वाला है। तीन M dot two N V M E S S D एक साथ लगा सकते हैं। ग्राफिक कार्ड अगर आपको कभी गेमिंग करनी है, अगर आप लगाना चाहते हैं तो एक साथ तीन तीन ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं। बाद बाकी यूएसबी में आपको 3.2 का नया अपडेट इस मदरबोर्ड के साथ मिल जाएगा। बैक पैनल में भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें कि ब्लूटूथ और वाईफाई के लिए कार्ड लगा हुआ है, अलग से डोंगल लगाने की ज़रूरत नहीं है। एचडीएमआई का भी ऑप्शन है, डीपी पोर्ट का भी ऑप्शन है, टाइप सी, आर जे फोर्टी फाइव सब है इस मदरबोर्ड के साथ, और ये काफ़ी अपडेट मदरबोर्ड है। धीरज बाबू एक बार आइए हमारे सामने, एक बार कैमरे पे आइए फिर से एक बार थोड़ा सा ये मदरबोर्ड, क्योंकि हम पहले भी आपको दिखा चुके हैं, एक बार ऑन कैमरा है। मदरबोर्ड कैसा लग रहा है बाबू?
अच्छा है।
बेहतरीन है।
जी सर।
कहीं से ऐसा कुछ लग रहा है कि मदरबोर्ड में आ, कुछ और बेहतर हो सकता था? ये वीआरएम अगर आप देख रहे हैं, ये सारा, ये 19 फेस का वीआरएम है, ये पूरा मेटल, ये हीट सिंक है, देखिए छू करके अनुमान लगाइए, ये प्लास्टिक नहीं है, प्लास्टिक मत समझिएगा, ये हीट सिंक है, ये हीट सिंक है और ये भी हीट सिंक है।
जी सर।
ये सब लगाया गया है ताकि इसकी हीट को, टेम्परेचर को नॉर्मल रखेगा।
जी सर।
ये मदरबोर्ड हम लगाने वाले हैं भाई साहब के लिए। और इसके साथ अब हम बात करेंगे लगने वाले प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर लगने वाला है आज के सीरीज का, और के सीरीज की प्रोसेसर सबसे महंगी प्रोसेसर होती है और इसमें कोर काउंट ज़्यादा होते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो गूगल पे सर्च कर लीजिएगा और आज के बाद आपको भी जानकारी मिल जाएगी। जो सबसे तगड़ा प्रोसेसर होता है वो के सीरीज का प्रोसेसर होता है। नंबर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बारह सात सौ सत्रह सौ सॉकेट पे काम करने वाला ये प्रोसेसर कोर आई सेवन के लिए सबसे तगड़ा प्रोसेसर है। और इस प्रोसेसर पे आज हम करेंगे कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग के साथ काम, ताकि एक घंटे का रेंडर मात्र छः मिनट के अंदर निकल जाए। बाबू सील काटने जा रहे हैं, एक बार सील चेक करिएगा। देखिए सील है, कोई फर्जीवाड़ा वाला काम कहीं ऐसा तो नहीं कि सील इधर दिखा करके इधर से कहीं से फाड़ के माल चेंज किया गया हो।
जी सर। नहीं सर। नहीं।
कंप्लीट है, आपके सामने हम सील ब्रेक कर लेते हैं, प्रोसेसर को बाहर निकाल लेते हैं।
जी।
ये प्रोसेसर आज हम लगाने वाले हैं। इसके साथ हम रैम लगाने वाले हैं दोस्तों बत्तीस G B D D R five बावन सौ मेगा हर्ट्ज। एक बार रैम का सील वगैरह चेक करिए बाबू, देखिए कहीं से कोई झोल झाल, गारंटी वारंटी आपको फुल मिलेगी। उसके बाद भी आप पैसा लगा रहे हैं तो आपके लिए ये जानना जरूरी है कि सील पैक माल है या नहीं।
सील पैक है सर।
कंप्लीट है।
जी।
कोर्सियर का रैम है और कोर्सियर से बेहतर रैम बनाने वाला दूसरा कोई भी कंपनी नहीं है। इसमें रिप्लेसमेंट जीरो है, कंप्लेन लगभग जीरो है। इसके बाद एसएसडी हम लगाने वाले हैं दो सौ पचास जीबी हाई स्पीड वाली M dot two N V M E. S S D N V M E को आप कैसे पहचानेंगे, इसको हम एक बार आपको भी बता दें और धीरज भाई भी आज हमारे जान जाएंगे। पीछे भी कई सारे वीडियो में हमने बताया है, एक बार फिर हम रिपीट कर देते हैं। ये हमारा M dot two N V M E S S D है। एक बार नज़दीक आ जाइए। इसमें एक साटा वाली भी आती है, सेम ऐसा ही रहेगा, इतना ही बड़ा रहेगा, आप देख के जान ही नहीं पाएंगे। पहचान क्या है, इसमें एक तरफ दांत कटा हुआ है, साटा वाले में दोनों तरफ दांत रहेगा, ये इसकी पहचान है।
जी।
M dot two N V M E S S D की साइड में एक ही तरफ दांत रहेगी, साटा वाले में दोनों तरफ रहती है। साटा वाली एस एस डी के मुकाबले ये एस एस डी सात गुना ज़्यादा फास्ट काम करता है। कितना?
सात
सात गुना ज़्यादा, ठीक है। तो ये एस एस डी हम यूज़ करने वाले हैं। रैम डी डी आर फाइव है और आज के तारीख में डी डी आर फाइव से ऊपर कोई भी रैम नहीं है, आप भी चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हम लगाने वाले हैं दो फैन अलग से ऊपर के साइड में, ताकि सीपीयू की जो टेम्परेचर है वो एकदम नॉर्मल बना रहे। और फ्रंट में तीन फैन, पीछे एक फैन ऑलरेडी इस कैबिनेट के साथ आता है। कैबिनेट काफ़ी सुंदर है, कैबिनेट काफ़ी मजबूत है। कैबिनेट एक बार उठा के देखिए धीरज बाबू, वजन वगैरह है, कहीं से कोई झोल झाल, संतुष्ट है?
जी सर। नहीं। जी सर।
फिनिशिंग वगैरह के मामले में बेहतर है।
अच्छा है।
चलिए, क्योंकि भाई आप पैसा लगा रहे हैं, आपका संतुष्ट होना जरूरी है, हम तो बना करके देने वाले हैं, ठीक है। सीपीयू कूलर हम लगाने वाले हैं अलग से 120 एम एम का बड़ा वाला सीपीयू कूलर। और इस सीपीयू कूलर की जो मेन खासियत ये है, टर्बो टेक्नोलॉजी पे काम करने वाला सीपीयू कूलर। और ये इसका बेस वगैरह काफ़ी बेहतर है, निकाल करके हम आपको दिखाएंगे। इसके बाद ये लगवा रहे हैं दो हार्ड ड्राइव टू टू टीबी की, दोनों हार्ड ड्राइव अभी बगल में रखा हुआ है डेटा कॉपी के लिए। एक हार्ड ड्राइव इधर वाला उठाइए सर, जो ब्लैंक है, लाइए। ये हार्ड ड्राइव ये ब्लैंक लगवा रहे हैं सादा डेटा रखने के लिए अपना, और वीडियो एडिटिंग वाला डेटा कॉपी में लगा हुआ है। सर सही बता रहा हूँ, झूठ है?
जी नहीं नहीं सही है।
सही है ना?
जी।
चलिए, ये भी सील पैक होगा आपका, ठीक है।
जी।
एक तो आपके सामने ही सील फाड़ा हूँ मैं। अब ये सारे पार्ट्स को चलाने के लिए एक बेहतरीन सप्लाई, क्योंकि आप अगर भोजन बेहतरीन नहीं उठाएंगे तो आपका शरीर नहीं चलेगा। तो ये सारे पार्ट्स तभी बेहतर काम करेंगे जब पावर सप्लाई अच्छी होगी। पावर सप्लाई जो हम आज लगाने वाले हैं, ये लगाने वाले, मैं हमेशा ही लगाता हूँ, आज क्या लगा रहा हूँ, हमेशा गीगाबाइट के साथ जाता हूँ, ब्रांडेड गीगाबाइट की सप्लाई हम लगाने वाले हैं 650 वाट की, 80 plus bronze certified power supply है। और कितने दिन की वारंटी गारंटी है बाबू?
पाँच वर्ष।
पाँच साल। पाँच साल में तो भैया पैसा पैसा सदा लेंगे आप इसका। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। अब सारे पार्ट्स को अनबॉक्स करते हैं, मदरबोर्ड पे बिठाते हैं, कैबिनेट में लगाते हैं और एक एक करके जानकारी देते हुए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मदरबोर्ड पे प्रोसेसर, रैम, एसएसडी और सीपीयू कूलर हमने बिठा दिया है। बिठाने के बाद अब यहाँ पे हम कैबिनेट की बात कर लेंगे, कैबिनेट के अंदर इसको बिठाएंगे, सारा पेच लगाएंगे, बेहतर तरीके से वायरिंग और टाई कर लेंगे और टाई वायरिंग करने के बाद एक बार कंप्लीट फिर पीसी हम आपको दिखाएंगे और दिखाने के बाद बची हुई जानकारी आपको उपलब्ध करवाएंगे और वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। दोस्तों पीसी कंप्लीट हो गई है, मदरबोर्ड वगैरह लगा करके हमने ओके कर दिया पीसी को। अंदर आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल साफ़ सुथरा है, कहीं से कोई झब्बा कब्बा या कोई भी वायरिंग से संबंधित तामझाम आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। मेरे पास जो भी पीसी बिल्ड किए जाते हैं इस तरीके से ही बिल्ड किया जाता है, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। पूरी वायरिंग हम साइड में लेकर के वायरिंग को टाई कर दिए हैं बेहतर तरीके से, ताकि एक भी तार इधर से उधर अपने जगह से हिले नहीं। अब क्योंकि डेटा कॉपी होने में भी टाइम है एक से डेढ़ घंटा, तो हम इसे विंडोज़ वगैरह डाल करके ओके कर लेंगे, बायोस की सेटिंग करके इसका टेम्परेचर वगैरह एडजस्ट कर लेंगे और जब मशीन पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी इसको चेक कर लेंगे, रेंडर वगैरह और हीटिंग की प्रॉब्लम सारा कुछ सॉल्व हो जाएगी, सब कुछ ओके हो जाएगा। मशीन मेरे ही मुताबिक मेरे मर्जी के हिसाब से चलना जब चालू कर देगा तो पुनः एक बार हम कैमरे पे आएंगे धीरज भाई को लेकर के जिनका पीसी है, और उनसे ही आपको पूरी जानकारी दिलवाएंगे कि मेरे पास से मशीन बनवा करके भाई साहब संतुष्ट हो पाए हैं या फिर नहीं। दोस्तों धीरज भाई की पीसी मैंने पूरे इत्मीनान, पूरी तसल्ली से बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाने का प्रयास किया है। अब मेरे काम से कितना संतुष्ट हैं या नहीं हैं, सामने ही खड़े इनसे बात कर लेंगे, लेकिन इनसे बातचीत करने से पहले हम आपको पीसी दिखा दें। ये पीसी है और पीसी की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी शानदार है। ऊपर के साइड में हमने दो फ़ैन लगाए हुए हैं, बड़ा वाला सीपीयू कूलर आप देख ही रहे हैं 120 एमएम का, पीछे भी फ़ैन लगा हुआ है और ये मदरबोर्ड काफ़ी अपडेट मदरबोर्ड है और इसका एंटीना वगैरह भी हमने सारा कुछ टाइट कर दिया है। मशीन की बिल्ड क्वालिटी कैसी है धीरज बाबू?
अच्छी है।
संतुष्ट हैं आप?
जी।
कितना संतुष्ट हैं? हंड्रेड परसेंट संतुष्ट हो पाए हैं?
नहीं, हंड्रेड परसेंट संतुष्ट हैं जी।
संतुष्ट हैं। आप पहले वाला अपना पीसी उठा करके वजन देखें हैं उसका ना?
जी देखें।
इसको एक बार उठाइए, अभी उठाए नहीं आप, उठाइए इसको तो।
वज़न है इसमें।
कितना वजन है, कितने का डिफरेंस है उसके और इसके वजन में?
है।
ज़्यादा है उससे।
जी।
ये मशीन इक्यानवे हज़ार सात सौ रुपये की आती है और टू टी बी हार्ड ड्राइव के साथ। इन्होंने हार्ड ड्राइव एक अलग से और लगवाया हुआ है और ऊपर वाला फ़ैन इसके साथ नहीं आता है, ये फ़ैन अलग से आता है, अलग से इन्होंने लगवाया हुआ है। पीसी की परफॉर्मेंस की बात करेंगे, अभी इन्हीं से पूछेंगे। धीरज बाबू, टाइमलाइन कहीं भी प्ले करने में कहीं भी आपको बफरिंग फेस करना पड़ा हो या पीसी हैंग हो गई हो या एडीएस या कोई भी सॉफ्टवेयर जो भी जिस पे भी काम किया गया है वो जाम हो गया हो, ऐसा कुछ?
जी। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ नहीं था।
ऐसा कुछ नहीं है। और एक घंटे का रेंडर जो हमने लगा करके आपको दिखाया है, आपने क्या देखा, अपनी आंखों से कितना टाइम दिया था?
जी। छः मिनट कुछ सेकंड था।
छः मिनट बीस सेकंड पंद्रह सेकंड के आसपास का था।
बीस सेकंड जी।
इस पीसी पे अगर आप इस तरीके का पीसी बनवाते हैं तो इस तरीके के पीसी पे आप एक दिन में आराम से बहुत ही तसल्ली से अगर काम करते हैं तो चार से पाँच कैसेट बना लेंगे एकदम तसल्ली से। और अगर बेहतर तरीके से मन लगा के काम करेंगे तो छः कैसेट सात कैसेट पर डे आप निकाल सकते हैं। क्योंकि मेरे बनाए हुए डोंगल पे काम करना बहुत आसान है और जो प्रोजेक्ट बने हुए सारे रेडीमेड है, कुछ भी कोई तामझाम आपको करना नहीं है। डिज़ाइन कैसा है बाबू? आपने जो डिज़ाइन देखा, दो चार डिज़ाइन मैंने आपको दिखाया है क्योंकि समय आपके पास भी नहीं है, समय हमारे पास भी नहीं है, इधर भी पीसी बिल्ड करके रखा हुआ है, ये भी चेक करना है। तो जो डिज़ाइन आपने देखा, दो ही चार डिज़ाइन देखा, डिज़ाइन कैसा लगा आपको?
अच्छा था।
संतुष्ट हैं आप डिज़ाइन से भी?
जी। जी।
अभी बेतिया से, बिहार से, पटना से, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर से बहुत सारे लोग आपको देख रहे होंगे, क्या संदेश आप देना चाहेंगे यहाँ के काम के बारे में, क्या बताना चाहेंगे आप?
जी। यहाँ पे भी यहाँ पे आके अपना पीसी बिल्ड कराया जाए अच्छा ही होता है।
संतुष्ट हैं आप काम से?
जी।
कहीं से कोई डाउट, कोई भी एक भी परसेंट कुछ भी नहीं है, संतुष्ट हैं आप मशीन के बिल्ड को?
नहीं नहीं अच्छा है। जी।
अच्छा, पार्ट वगैरह में कहीं आपको कुछ ऐसा मिला हो जो आपने वीडियो में दिखाया हो कि हाँ सर जी गीगाबाइट का मदरबोर्ड लगाते हैं, गीगाबाइट का प्रोसेसर लगाते हैं, ये क्या नाम, गीगाबाइट का सप्लाई लगाते हैं, रैम कोर्सेर का लगाते हैं, यहाँ पे आने के बाद हमको दूसरे ब्रांड में सर जी ढकेल दिए या हमारे साथ सामान का कंपनी चेंज कर दिया उन्होंने, ऐसा कुछ कहीं से कोई डाउट नहीं ना है?
नहीं ऐसा ऐसा कुछ नहीं नहीं।
कोई भी संदेह होगी तो ऑन कैमरा आप बोल सकते हैं, मेरी वा, मेरा वादा है मैं काटूंगा नहीं, पूरा दिखाऊंगा।
जी नहीं जो दिखाने से
संतुष्ट है ना? चलिए, मैं कभी नहीं चाहता कि बिना संतुष्ट जाए। मैं हमेशा ये प्रयास रखता हूँ कि कस्टमर जो भी पैसा लगा रहा है वो पूरे तसल्ली के साथ मेरे पास से काम करवा करके जाए। भाई पैसा कैसे जुटाया इन्होंने दोबारा यही जानते होंगे। एक तो पैसा वहाँ बर्बाद हुआ, फिर यहाँ मैं गलती करूँ, यहाँ भी इनका पैसा डूब जाए, तो कहाँ के रहेंगे आप?
जी।
तो ये अपनी भी जिम्मेदारी बनती है। और वीडियो एडिटिंग का 2025 का नया डोंगल लॉन्च हो चुका है, अभी इनको नया डाटा ही दिया हूँ। आप भी अगर लेना चाहते हैं व्हाट्सअप कर सकते हैं, डेमो देख सकते हैं, आकर के लेके जाना चाहते हैं आकर के लेके जा सकते हैं, या अगर आप चाहते हैं घर बैठे मंगवाना पार्सल से तो पार्सल से भी हम भेजते हैं। अभी इनके सामने एक पीसी बिल्ड किया हूँ झारखंड का, सही है ना बाबू?
जी सर।
ये पीसी यहाँ पड़ा हुआ है, ये पीसी जाने वाला है झारखंड, कोरियर से जाएगी, और ये बनवा रहे हैं कुछ स्पेशल काम के लिए। इनके पीसी में ग्राफिक कार्ड भी लगा है आठ जी बी का, तो ये वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएगी, पहले मिल गया होगा या बाद में आपको मिल जाएगी, क्योंकि कौन सा वीडियो कब पड़ेगा इसका कोई ठिकाना नहीं रहता है। तो उम्मीद करता हूँ कि जानकारी पूरी हो चुकी है। कुछ छूट रहा हो, कुछ जानना हो, कुछ मिस हो रहा हो मेरे से, तो आप मुझे व्हाट्सएप या कॉल कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद दोस्तों।